नमस्कार बच्चों स्वागत है आप समीकाव आपके अपने अपने अनलाइन संस्थान प्रिक्षा प्लस में रेलवे एंटी पीसी की फॉर्म भरने की जितने भी क्यूरिसिटी आप सबे की है वो सब आपका बड़ा भाई बहुत बहुतर तरीके से दूर कर देगा और सबसे बड़ी डिमांड आपकी वीडियो की थी कि सर मैं इस राज जिसे हूँ कहां पर मैं फॉर्म भर दूँ कि मेरा सेलेक्षन हो जाए और पोस्ट प्रफरेंस क्या होगा तो आपके इस डिमांड को पूरा करने के लिए मैं आ गया हूँ और आज इस सेशन में बहुत बहुतर तरीके लिए हम समझेंगे कि किसी राज जव अगर आप किसी पर्टिक्लर राज से हो तो आपको कहां पर फॉर्म भरना चाहिए चैनल को सब्सक्राइब न किया हो चैनल को सब्सक्राइब और शेकर लीजेगा सारी बाते और इस बात की गारेंटी है कि जो मैं आपको अनलेसिस और स्टेट वाइस बताने जा रहा हूँ आपको पूरी यूट्यूब पे किसी भी संस्थान के द्वारा नहीं मिलने वाला है इस बात को आप समझेगा मेरे बात कोई बहुत सब्सक्राइब बना दे तो वह बात अलग है आते हम लोग समझते कि आखिर आपको जोन चूस करने में ध्यान क्या रखना है यह सारी बाते आपको दिमाग में रखना है जब भी आप कोई चीज जोन चूस करोगे और आते हैं हम लोग की जो आपके लिए एक बहतर मेहनत एक बहतर अनलिसिस करके लाया हूँ यह पहला चार्ट है जिसमें मैंने आपको टोटल वेकेंसी और आपके पोस्ट वाइज जितनी वेकेंसी है वो मैंने बताया है कि level wise, post wise और ये आपका बढ़ते से नीचे घटते क्रम में है साथ में अगर आप देखोगे तो दूसरा चार्ट जो post demanding का ये आपको category wise है जैसे SC, ST हवारे OBC भाई है, अन्रिजा वाले भाई है AWS वाले भाई है, इन सब के लिए पुरा category wise और ये आपका total vacancy chart यहाँ पर बनाया है और तीसरा सबसे जादा जो सबसे महतपूर है साथ आपको ये दिखरा होगा और ये आपके लिए है ये आपका आप किस राज से बिलॉंग करते हो अगर आप particular राज से बिलॉंग करते हो तो आपको कहाँ पर आवीदन करना चाहिए इस चीज़ को हम लोग इस start में समझेंगे और ये समझेंगे हम लोग बेहतर तरीके से क्या बेहतर तरीके से हम लोग पूरा map के मादरम से ये पूरा आपको analysis समझाने से पहले मैं छोटी सी जनकारी आपको दे दूँ बहुत सारी चीज़े मैं आपको यहां पर बताने के लिए लेके आया हूं लेकिन एक बहुतर चीज कि जो मेरे भाई अभी तैयारी करना बिल्कुल start करना है प्रारम करना चाहते हैं परिक्षा प्लस मात्र 199 रुपए में आप कोई भी course देखोगे आप चाहे NTPC देखोगे आप चाहे यहां पर लेक रुप्टी देखोगे हाला कि मैं NTPC की बात करूँगा और अभी मौके पर आपको जरूरत भी NTPC की है तो 199 रुपए में सब कुछ सारी light classes, उनकी recorded classes, आपको class के notes, आपको booklet notes, साथ में आपको पूरा guidance, आपको topic test, दोना भासाओं में, English और Hindi भासाओं में, सब कुछ बहुत proper तरीके से परिक्षा प्लस एप पर दिया जा रहा है आपको यह चीज पूरा पढ़ाने के लिए बहुत बहुत बहुतर टीम, पूरी engineers के टीम, पूरी reputated, आपके सबसे experience टीम में ने लगा दिया है, आपको पूरा maths में, मैं और महभूब सर आपको maths पढ़ा रहे होंगे, दो teacher के, महभूब सर के यहां पर फूटो नहीं लगी यह तमाम, यह सभी e-book जो आप 700-800 रुपे में खरिकते हो, आपको 10-20 रुपे में परिक्षा प्रस एप में मिल जाएंगे, और यह परिक्षा प्रस एप है, जो आप प्रेड कोस में जाओगे, NTPC 2.0 को कोस से प्राइब अभाई नाओ करोगे, और आपकी यह सारी चीजे 8 बुजब की मैस और रिजनी की क्लास चलती है, तो इसे भी आप अटेंड कर सकते हो, हम लोग यहाँ पर बात कर रहेते क्या, कि आखिर आप किस राज जिसे हूँ, और आपको कहां पर फॉर्म भलना चाहिए, एक सबसे बड़ा जो डाउट हमारे दिमाग में, सबसे प्रदेश का कोई लड़का है, यह उत्तर प्रदेश है, और उत्तर प्रदेश का कोई लड़का कहां कहां फॉर्म भरे, अगर आप इसे मैप पर देखोगे तो उत्तर प्रदेश आपका यह, यह आपका क्या है, यह आपका उत्तर प्रदेश है, और अगर उत्तर मैंने बोला है अगर आपको safe zone choose करना है तो आपको यह देखना होगा कि इससे पहले भी high or low zone वाले cutoff कौन से हैं अगर आप देखोगे तो प्रियाग राज सबसे highest cutoff zone में आता है एक एक चीज में पूरा आपको cutoff का एक एक चार्ट लेके आया हूं और सारा मैं आपको cutoff नहां पर दिखा सकता हूं कि कहां का कि इस zone का कितना cutoff गया था पिछली बार जो आपका cbt1 था cbt1 मतलब कि आपके 100 नंबर में अगर आप cutoff देखोगे तो जिसे अजमेर का 73, 84, 83 यह आपके क्या है यह आपके normalized marks हैं और यह नंबर अन्रिजब के बहुत ज़्यादा होते हैं आप SC, ST, OBC, AWS सारे category के देख सकते हो लेवल 6 की बात किया दिए तो 83, 82, 88 यही प्रयागरा जाना पाते हैं सोचो आप के 88 नंबर cutoff गया है अगर लेवल 6 का एक बहुत बहुत बहुतर इस बार लेवल 6 में से सुनना है बहुत ध्यान से देखना भी है कि आप अगर किसी राजे से apply कर रहे हो तो उसमें 2-3 parameter तो आपको दिमाग में रखना ही है कि भाई आपके घर की दूरी क्या है आपका परिवार के डाइट तो क्या है परिवार में responsibility क्या है आपका घर से कितना दूरी है दूरी आपका matter करता है लेकिन सबसे बड़ी चीज मैंटर करती है मेरे लिए मेरे ख्याल से अभरती वर्ग के लिए पहली चीज है नौकरी सबसे ज़्यादा जरूरी है कि भाई मुझे सबसे पहले नौकरी मिलने चाहिए पैसा आएगा हाथ में तो सब कुछ मैं मैंने कर जैसे मैंने बताया ना कि गुड्स मेंनेजर वगरार में एक एक लाग तक सेलरी मिल जाती नबबे-बेहाजार तक स्टेशन मास्टर वगरार में चीज़तर अश्टर अश्टर आजार ऐसे कर आप करो कि इसमें 55,000-70,000 इन हैंड सेलरी आपकी किटने-पिटने के बाद पह को यह है रंद पर्देश का था है पूरा यह सौल्टिंग अल्फा disease की ओँ मैं लेजबसे पहले तो आप में इस्ट तान हो गया दिली यह इसे हैं जहां पर सबस्जार है आपि अन्विव्थे पोछ पूच्ट पूचन है क्योंकि बिली राज और किश्यो Vis Boss दोरे विवा तो जोन तो देख रहा है लेकिन वो यह नहीं समझ पा रहा है कि हम किस राज में हैं तो हमारा राज किस जोन में आएगा आप अब यह दिमाग से निकाल दो कि आपका राज किस जोन में आएगा आप एक ऐसी जॉब करने जा रहे हो जहां पर आप हो सकता है ट्रेन पर हो तो 500-700-2000 km चलती है तो किस राज़ी में हो डिपेंड नहीं करता हाला कि स्टेशन मास्टर हो गया या कोई ऐसा हो गया तो आप अपने घर पे आ रहे हो आप जो का जो आस्तरी घर है जहां ममी पापा सब लोग रह रहे हैं अगर आपने घर के पास रहे हैं तो थोड़ा सा आराम मिलता है और इन सारी चीजों को दिमाग में हम लोग रखके ही यह पांच ऑप्शन दिया है कि आप इन पांच राज्यों में अगर आप भक्ते हो तो आप कहीं न कहीं हर तरीके से फाइदी मंद्र होगें दिमाग में आता है कि सर आपने बोला प्रयाग राज और गोरग पुर तो यहां पर यह क्या है यह तो बहुत हाई कट आप जोन जान पर पहुंच जाएं हम 116 में स्टेशन मास्टर पाजें तो ऐसे में क्यूंकि अपकी प्राथमिक्ता आपका घर रह गया और जब आपका घर आपकी प्रीयाग राज और गोरफपुर मैंने एड़ किया और ऐसे मैंने हर जोन में एड़ किया एसे बच्चों के लिए जिनकी घर से दूरी होता है, उन लोगों के लिए भी उनका जोन है, तो समझे, अगर आप उत्तरपदिस जोन से हो, तो आपके लिए एक बहितर आ क्या है, गुहाटी है, और बैंडरू, आप इसे मैप के लोकेशन पर देखोंगे, तो उत्तरपदिस राजी कहां पे, यहां पे, आपके सिल्गोडी और गुहाटी आना होगी थोड़ा सा यहां पे, यह थोड़ा सा आप अपने इसाप से करेक्ट कर लेना, यह ध्यार देना, अब मैंने बोला कि उत्तरपदिस का बच्चा कहां चला जाए, उत्तरपदिस का बच्चा गुहाटी उसके लिए स्तेफ जोन ह इसलिए मैं बता रहा हूँ, आप गुहाटी की लोकेशन देखोगे, तो यह कहां है, यह आपका सबसे बोलती हो सकते हो कि उत्तरपुरवी जो आपके राज है, जो आपके पुरवुतर राज है, आपके सबसे एक्स्ट्रीम राज है, यहां पे कंडिशन, जो वेदर कंडि परिवार का होता है, अपने बत्चे को दू नहीं जाने देता ज़्दा, किसी की सादी हो गई,サधी होने वाली है, अपने परिवार को, एपने छोटे बैबी को, छोड़ के नहीं जाना चाता है, ऐसे भी बच्चे हैं और इसलिए मैं सारे एक्जाम्पल को सेट कर रहा हू लेकिन तब आपकेलिए मैंने बूला है आप नीरे श्टोज करूँगे और आगर आपको यह लगता है कि नौकरी प्राथमिक्ता है तो क्या गोहाटी, क्या जम्मू, क्या आपका त्रिवेंद्रम, क्या आपका त्रिवेंद्रम, क्या आपका एहम्दाबाद, आपके लिए फिर दूरी मैटर नहीं करती है, आप गोहाटी जाओ, क्यों गोहाटी, क्योंकि गोहाटी में अधिकांस बच्चे नहीं जाते हैं, प पासकर अन्रिजब्ड का देखा जाए तो भी 213 है, अगर OBC का देखा जाए 140 है, 38 देखा जाए ST का, SC का 74 है, AWS का 51 है, साथ में अगर मैं बोलू तो गुहाटी जोन ऐसा जोन है, जहाँ पर लगभग हर पोस्ट के लिए वेकंसी है, चाहे आप यहाँ पर बात करो के CCTS के लिए, चाहे स्टेशन मास्टर के लिए, चाहे बूर स्टेट मैनेजर के लिए, चाहे आपका JCT के लिए, या आपका SCCT के लिए इस पारे के सारे के लिए आपकी यहाँ पर वेकंसी है तो उत्तर प्रदेश राज्य वाले बच्चों के लिए क्योंकि कॉम्पटिशन यहाँ पर सबसे अदा है सबसे रफों भी यहीं से अपलाई होते हैं मेरे हिसाब से आपकी प्राथ में तक वहाटी होनी चाहिए फिर आपकी दिमाग में आगा सरा कोलकता मुंबई भूम नीश्र क्यों नहीं बता है कोलकता बिटर कीवल आपकी नजर में नहीं है आप जैसे साथ में राज जितने भी और प्रदेश वाले हैं या फिर निकटवर्ती राज्य हैं सारे लोगों के पहली जो 24 होगी कोलकता होगे अब आप भी अपना पहला चोईस कोलकता बना लोगे तो एक बात समझना कि सारे बच्चे तो कोलकता जाही रहे हैं आप भी वहाँ चले जाओगे तो आप अपने क्या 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 कर दिये क्यूंकि वाब पूरे भारत का बच्चा रहे हैं आपको क्या देखना है कि कहां पे बच्चा नजल नहीं डाल रहा है अब आप फोलोगे कि सर आपने तो चिला चिला की इसीम बता दिये और आप सब को पता हो जाएगा तो मैं आपसे ये भी समझा हूं बेटा कि मेरी वीडियो जदर-जदर पचास अजार एक लाग दो लाग तीन लाग बच्चा देख लेगा लेकिन एंटीपी सी में अप्शालाइकंज़ान बच्चा बच्चा ब्यद्धू नहीं देख लेगा दूसरी बात में आपको समझा दूं कि अगर पचास के प लेकिन जब कोई सही guidance देता है तो उसे follow भी करना चाहिए तो practicality यही है कि मेरी वीडियो 50 लाग बच्चों तक नहीं पहुचनी है किसी कीमत पे नहीं पहुचेगी और जितने बच्चे देखेंगे उसमें सारे लोग मेरी वाबात follow भी नहीं करेंगे उसमें सबका अलग- प्रत्मिक्ता उसकी परिवार की जिम्मेदारी होगी तो किसी की क्या होगा पसंदीधा पोस्ट होगा और जब तमाम तरीके की क्या होते हैं तो आप लोग distribute हो जाते हैं इस कारण से दिमाग से निकाल दीजे कि मैंने इस कीम बता दिये तो सारा बच्चा यह हो गया अब यही क्या हो गया यही आपका red zone हो गया कभी ऐसा नहीं होता है लेकिन एक बात सकते है मैं ELP का form उठाके देख लिजे आप जेई का form उठाके देख लिजे जह हां पर वेकेंसी जादा है वहां पर सबसे आदा form पड़े आपको आकड़े नहीं मालूम तो मैं बता दू हर एक वीडियो का सबसे बहतर इनलिसिस किया हूँ अगर ELP की बात किया जाए तो बिलासपुर में का अभी form जब चेंज हुआ था मॉडिफाइड होने के बाद साह हम और दन 50 परषेंट पॉल सकते हूँ की कहा भी चूंन से ब्रवैकत बच्चे सबसे बाद रठाने जबहुत की बाहत जबाध की बनाने के बात Бडी बनाने के बाद भी और सम बोलोग वीडियो वह आएग आपको आप नूट कर लीजेगा तो इसलिए मैंने आपको नहीं रखा क्योंकि वहां पर बाती लोग जा रहे हैं आप में से कोई फिर भी जाना चाहता है को अपने अंतरात्मा सुनता है सुनना चाहता है तो बिल्कुल जाए वो बिल्कुल जा सकता है वो कई जो नहीं कि हो सकता है आपका अंतरात्मा आपके लिए ज्यादा बेटल कह रही हो तो आप चले जौब क्योंकि भविश्य किसी को नहीं पता है दूसरा मेंने बैंगलूरू रखा है आप बैंगलूरू क्यों रखा है आप लोकेशन पर देखोगे तो मैंने बोला कि जब आप घर छोड जादा बेटर है और उसके बाद फिर मैंने क्या बोला उसके बाद मैंने तीसरा बोला अब आप खोलकता ना जाके वेकंसी आपके पास ठीक है आप भूवनिश्य जा सकते हो और अगर आप में से कोई बच्चा उपने जोन में रहना चाहता है तो प्रयाग राज और प्रयाटी मालदा और कोलकता बताया क्यों क्यूंकि यहां पर भी मणीपूर के लिए बच्चा अगर मणीपूर यहां पर रह रहा है तो गुवार्टी उसका नस्दीक होगा सबसे आदा आपका क्या है सबसादा वेकंसी वालब इस एरिया में देखा रहा है तो अच्छी अगर्ण हो गया तो इनको देखो मैंने सबका लगबत एक ही दरीके से दिया है आप इन चीज़ को सकते हो कोलकता भी आपके नस्दीक है तो आप कोलकता डाल सकते हो कि कोलकता आपके लिए थोड़ा सा यहां पर क्या रहेगा डिस्टेंस वाइस ठीक रहेगा बट आपकी समझे है सिद्ट को अलग-अलग ऑलग जोल से भसते नहीं वेटा आपको एक ही जों में एक ही फोरम में सारे सारी सारे पोस्ट unforgettable हो जाएंगे यह आपका पूरा पोस्ट है, यह 5 पोस्ट अभी आपके इसमें आया है, और इस पोस्ट वाइस कौन सा भेहतर पोस्ट है, मैं पोस्ट वाइस वीडियो लेके आ रहा हूँ, जैसे अभी मैंने CCCTS पाया हूँ, अभी साम तक राप तक आपके लिए मैं गुर्ट स्टेंड मेन मैं लेता हूँ, आपको थोड़ ऐसा आप साही वीडियो देखीगा, फेरा फॉर्म भरिएगा, तो आपके ने सेब जोने, अब फिर मैंने 3 Q देया, जिसे मैंने बोल लागा, तो मैं बोला कि आपका पहला प्रिफरेंस गुहार्टी है, आपको लगते हैं गुहार्टी में सब लोग आएं, सर यूपी में भी गुहार्टी बता दियें, और भी कहीं पर गुहार्टी बता हूँ, राचर पदे, तो ऐसे तो गुहार्टी में फॉर्म जदा हो जाएगा, तो आप अपने अंतरमन की सुन लो, आप गुहार्टी की जगा, आप मालदा भल तो दूसी ज आपके पास कितने, कितने फॉर्म मालदा में आये हैं, और कितने फॉर्म कहां पर आये हैं, जैसा मैं बोल रहा था, वैसा ही हुआ कि नहीं हुआ, मैंने इससे पहले, एलपी टेक्नीशन में ये बात प्रूफ करके दिखा दिया है बच्चों को, और फिर से आपको भी लिड़े हो जाएगी और ये समझा पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो आप इस हिसाब में से, अगर आप किसी राज्य से हो, तो आप इससे कर सकते हो, अब रही बात क्टेग्री वाले, तो बच्चे ये बोलता है कि सर हम इस क्टेग्री से हैं, ये तो होगे हम इस र हरियांदा का कोई बच्चा है, या कोई बच्चा कहा पिया, बिहार का कोई बच्चा है, हम एक इक एक्जाम Unity के लेते हैं, मैसे बीहार वाले बच्चे और नहीं बच्चाव YOU, क्लकता है, हरियार के लिए फोरी के मंड़ाय है, हर्यार के लिए पिक्षा combination बच्चा परपुर की बात करें, तो यह सबसे कम रेकंसी में से हैं, 111 और यहां पर 12, तो पटना में 111 है, लेकिन मुझब परपुर में केवल और केवल 12 है, तो यहां पर वही बच्चे डाले, जिन्हें नौकरी से, नौकरी उनके पास है, अब वो चाहते हैं कि उन्हें पस अपना घ कीजिए और आपको फायदा करेंगा, बस सिंपल सी बाती है, तो इसलिए मैंने यह दो, कि अब आप पार्ते करें काटेग्री वाले, तो जैसे आप इन दोनों बिहार होगे, हर्याणा होगे, अब आप सपोस करो कि कोई मेरा फाई जो है, वो ओ बीसी करेग्री गाए, तो OVC कटेग्री में बिहार में पहले बोला कि आप बिहार वाले बच्चे कहां पर जाओगे, बिहार वाले बच्चों के लिए मैंने पहले बोला कि आप भूमनीश॑ का आतरा देख रहे है, गुबनेशन में आप देखो कि अगर OBC वाले है तो 199 सीट आपके लिए है अब आप देखो कि 199 से परियाक्त है ग्रीन जोन में है तो ग्रीन में हूँ इसका मतलब असरने बिल्कुल ठीक बोला है आपको मैंने ग्रीन बताया है आपके लिए सफिशन वेकंशी है क्योंकि अगर आप ज्यादा नंबर पाऊगे तो अनिजर्व वाली वेकंशी तो आपके लिए है और आपके पास टूटल वेकंशी भी 758 है तीसरे नंबर पर आपके पास भी है और कोई इतना बड़ा लफ़ला भी नहीं है आप आराम से इ कि यह पीद है तो ना जनरल में होगा गांशी में ना हुपी सी में तब आप क्या बोलोगे कि हमें तो इस्टेशन मास्टर चाहिए ही चाहिए हम अब क्या करेंगे हम अब नहीं डालें लेकिन कोई बच्चा सोचते यह होगा कि भाई हमें सेलरी बहुत चादा बनाने है औ मैं यही करना चाहता हूँ, तब अपने भुगनेशो नहीं है, तब आप क्या करोगे, तो लगबक सभी के क्या हैं? सभी के पद भी ठीक ठाक है, तो रभाफ को लगता है कि पद भी ठीक ठाक हैं, तो को लगता हैं कि अतने अक्षिन डाल दो, तो आप क्या करो, आप अपना तीसरा विकल्प चुन लोगे, गुहाटी चुन लोगे, और गुहाटी में भी सारे हैं, समझ में आ गया, तो इस प्रकास से आप अपना कटेगरी भी देखोगे, अब आप ये सोचो, कि मैं स्टेट वाइस भी बता दू, मैंने वैससे स्टेट अब थोड़ी सी मेहनत कर लो, एक चीज आपका बाकी है, पोस्ट प्रफरेंस, तो पोस्ट प्रफरेंस में मैं पहले सारे पोस्ट के बारे में बताऊंगा, ताकि आप ये जान पाओ कि आपके लायक कौन सी पोस्ट है, CCTS मैंने वीडियो बना दी है, उसकी लिंक इसी का माग रहा हूँ कि थोड़ा सा रुक जाए, फिर फ़रम भरिए, आप मैंसे कितने लोग फ़रम भर दए मुझे कमेंट करीगा, और कितने लोग अभी इंतजार कर रहे हैं, कि नहीं64 आप ये बना देगे, तब हैं और इन हम फ़रम भरेंगे, लेकिन फिर भी मैं इतना ब में आपका बड़ा भाई कर सकता है वो सब कुछ में करने के लिए तैयार हूँ बस आपसे एक भी नम्र विंती है चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और अगर आप प्रोस से जोड़ना चाहते हैं तो परिक्षा प्रसाइब डाउनोड कर लिए मैं आपसे बादा करता हूं कि ब बहुत बेदर आपसे तैयारी कराने वाली है लेकिन आपसे मैं बादा चाहता हूं कि हमारे टीम इधना मेहनत करने के लिए आपसे बादा करती है आप भी मुझसे बादा करिए कि हांसार आप जत्ता मेहनत करेंगे मैं आपके साथ मेहनत करने के लिए तैयार हूं इसी के सा बहुत बहुत धन्यवास अब आप सब्सक्राइब ऊश्क लेगा चनल धन्यवास अब आप